जो भी इस हादसे को देखेगा वो जिंदा नहीं बचना चाहिए।
ईश्वर, अगर आप सच में हैं तो उसे जिंदा रखना।
इस धरती पर होने वाली हर घटना का साक्ष्य केवल दृष्टि ही नहीं बल्कि सृष्टि भी है। कौन मार रहा है मरने वाले को पता नहीं होता है, क्यों मार रहा है मारने वाले को भी पता नहीं होता है।
Ram Setu movie की खास बातें क्या हैं? ram setu पर वैज्ञानिक अब तक का सबसे बड़ा खुलासा क्यों करने जा रहे हैं? ram setu पर Akshay Kumar film क्यों बनाना चाहते हैं? क्या ये
बॉलीवुड के टैलेंटेड एक्टर Akshay Kumar के साथ काम करके आखिर क्या सीखा वानी कपूर ने? आदर्श वारसी का क्या कहना है Akshay Kumar के बारे में? किस नए प्रोजेक्ट पर साथ काम करेंगे वो दोनों? Akshay Kumar बॉलीवुड के ऐसे अभिनेता हैं जिनमें से हर कोई कुछ ना कुछ सीख सकता है। वो अपने हर काम में बेस्ट होते हैं, फिर चाहे वो काम पर्सनल हो या प्रोफेशनल, हर काम को करने पर उनका तरीका सबसे अलग और हटकर होता है। अपने इसी तरीके की वजह से आज वो सबसे आगे हैं, फिर तो काम हो या पैसा, जब भी वो मीडिया से बातचीत करते हैं अपनी किसी ना किसी बात से वो लोगों का दिल जीत ही लेते हैं। वो हर किसी के आइकॉन हैं। वो अपने समय को लेकर इतने पाबंद हैं कि उसकी किसी भी बात की तारीफ करते पूरा बॉलीवुड नहीं थकता। जो भी उनके साथ काम करता है वो उनकी तारीफ किए बिना रह नहीं पाता। अभिनेत्री वानी कपूर जो उनके साथ फिल्म बेल बॉटम पर काम कर रही हैं, आइए जानते हैं वो अभिनेता के बारे में क्या कहती हैं और उन्होंने अभिनेता से अब तक क्या-क्या सीखा है। अभिनेत्री वानी कपूर के पास अभी बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं जिन पर वो काम कर रही हैं और बहुत से ऐसे भी प्रोजेक्ट हैं जिस पर वो जल्द ही काम करेंगी। अभिनेत्री Akshay Kumar, हुमा कुरैशी और लारा दत्ता के साथ फिल्म बेल बॉटम का हिस्सा है। फिर उनका एक प्रोजेक्ट रणबीर कपूर के साथ भी है जिसमें वो जल्द ही नजर आने वाली है। अभी हाल ही में अभिनेत्री ने कुछ महीने चंडीगढ़ में बिताए और वहां आयुष्मान खुराना के साथ उन्होंने फिल्म चंडीगढ़ करे आशिकी फिल्म की शूटिंग पूरी की। Akshay Kumar के साथ फिल्म बेल बॉटम पर काम करने के बारे में अभिनेत्री कहती हैं कि यह फिल्म काफी बेहतरीन है। मैं हमेशा से ऐसी किसी फिल्म का हिस्सा बनना चाहती थी और Akshay Kumar के साथ वो भी काम करना चाहती थी, जो कि इस फिल्म की वजह से हो पाया। उन्होंने बताया कि वो काफी बेहतरीन और डिसिप्लिन अभिनेता हैं और उनके साथ काम करके उन्होंने काफी कुछ सीखा। उनकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ दोनों ही इंस्पायरिंग है। और वहीं अरशद वारसी, जिन्होंने अभी हाल ही में Akshay Kumar के प्रोडक्शन में बनी फिल्म दुर्गामती में काम किया है, वो फिर से Akshay Kumar के साथ फिल्म बच्चन पांडे का हिस्सा है। आइए जानते हैं उनको अभिनेता के बारे में क्या कहना है। Akshay Kumar कितने बेहतरीन एक्शन हीरो हैं ये तो सबको पता है, लेकिन कॉमेडी फिल्मों में वो भी दमदार काम करते हैं, इस बात में कहीं दो राय नहीं है।
आदर्श वारसी का भी यही कहना है कि Akshay Kumar की कॉमिक टाइमिंग जबरदस्त है। अभिनेत्री जिन्होंने मुन्ना भाई एमबीबीएस ऐसे फिल्म सीरीज में गजब का काम किया है, तो कहते हैं कि Akshay Kumar के साथ वो काफी सालों से काम करना चाहते थे। अब ये मुमकिन हो पाया है फिल्म बच्चन पांडे से और ये प्रोजेक्ट उनके लिए काफी अच्छा मौका है। आपको बता दें कि बच्चन पांडे की पूरी टीम शूटिंग के लिए अपने लोकेशन पर जाने के लिए निकल चुके हैं। साजिद नाडियाडवाला ने सोशल मीडिया पर एक तस्वीर शेयर की जिसमें पूरी टीम दिख रही है। Akshay Kumar भी जल्द ही सेट पर पहुंच जाएंगे। ऐसी खबर है कि फिल्म ram setu पर भी वो अयोध्या में इसी साल काम करना शुरू करेंगे। अब ऐसा कब होगा ये तो नहीं पता, लेकिन फैंस उनके नए लुक में देखने के लिए काफी उत्साहित हैं। फिल्म ram setu Akshay Kumar के लिए सफल साबित होगी या नहीं, इस बारे में आप अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बॉलीवुड से जुड़ी हर अपडेट के लिए बने रहें हमारे साथ BOLLYGRAD Studioz पर। और आज की हमारी स्क्रिप्ट लिखी है आद्या ठाकुर ने।